हेलो दोस्तों, टारगेट UPSC prelims 2024 MCQ revision series के भारतीय इतिहास एवं कला संस्कृति खंड में आपका स्वागत है। अभ्यास से विश्वास और विश्वास से सफलता की ओर आपके कदम बढ़ें, इसलिए शुरू करते हैं आज के इस भारतीय इतिहास एवं कला संस्कृति खंड के साथ आज का यह सफर। तो चलिए हम चलते हैं अपने पहले प्रश्न की तरफ। हमारा पहला प्रश्न आपके सामने पटल पर है कि निम्नलिखित में से किस वंश के शासकों को पुराणों में श्री पर्वतीय कहा गया है। आपके सामने ऑप्शन है ए वाकाटक, बी इक्ष्वाकु, सी शक या डी खारवेल। तो दरअसल इस पर विचार करते हैं तो इसका सही उत्तर है बी इक्ष्वाकु। और कैसे है इसकी व्याख्या देख लें। दरअसल इक्ष्वाकु वंश के जो लोग थे वो कृष्णा और गुंटूर क्षेत्र में शासन करते थे और पुराणों में इनके लिए एक शब्द इस्तेमाल किया गया है जिस शब्द को कहते थे श्री पर्वतीय, अर्थात श्री पर्वत का शासक, तथा आंध्र भृत्य भी इनको कहा गया है, अर्थात आंध्रों का भृत्य अर्थात नौकर होता है। पहले अगर बात करें तो ये सातवाहनों के सामंत थे, सामंतवादी व्यवस्था थी, इसके तहत सातवाहन वंश के अंतर्गत ये सामंत की भूमिका निभाते थे। और उनका जब पतन हुआ, अर्थात सातवाहन वंश का जब पतन हुआ, तो अपनी स्वतंत्रता इन्होंने घोषित कर दी और इस प्रकार इक्ष्वाकु वंश जो है वो अस्तित्व में आया। इक्ष्वाकु वंश के संस्थापक की अगर बात करें तो कहा जाता है कि श्री शांत मूलक, श्री शांत अगर बात करें मूल, श्री शांत मूल इसके क्या थे, संस्थापक थे। और श्री शांत मूल की अगर बात करें तो ये वैदिक धर्म को मानने वाले थे, अर्थात वैदिक धर्म में इनकी आस्था थी। श्री शांत मूल के उत्तराधिकारी फिर हुए माठरी पुत्र, जिन्होंने लगभग 20 वर्षों तक शासन किया था। तो आपसे पूछा गया कि पुराणों में श्री पर्वतीय किसको कहा गया है, तो श्री पर्वतीय इक्ष्वाकुओं के लिए यह शब्द इस्तेमाल किया गया है। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न है कि ऋग्वेद में कई परिच्छेदों में प्रयुक्त अघन्य, वस्तुतः अघन्य या अघन्या शब्द संदर्भित है, ये किसके लिए स्थापित किया गया है, किसके लिए ये संदर्भित है, किसके लिए इसका प्रयोग किया गया है। तो ऑप्शन ए है पुजारी के लिए, ऑप्शन बी है स्त्री के लिए, ऑप्शन सी है गाय के लिए, या ऑप्शन डी है ब्राह्मण के लिए। तो वस्तुतः इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी गाय के लिए। देखिए, सबसे प्राचीन और प्रथम वेद के रूप में जाना जाता है ऋग्वेद, जिसमें अगर मंत्रों की संख्या के लिहाज से आप देखेंगे तो ऋग्वेद में लगभग 1028 सूक्त हैं और लगभग 10,580 मंत्र या ऋचाएं हैं जो देखने को मिलती हैं। ऋग्वेद का संकलन आपको पता है कि कृष्ण द्वैपायन ने किया था, जिनको वेदव्यास के नाम से भी जाना जाता है। तो इसी ऋग्वेद में जो अघन्या शब्द है उसका प्रयोग किसके लिए किया गया है, तो वस्तुतः यह गाय के लिए किया गया है, जिसका अर्थ क्या होता है, अगर इसके अर्थ पर विचार करें तो अघन्या का मतलब होता है न मारे जाने योग्य, अर्थात जिसको मारा न जा सके, न मारे जाने योग्य, इसके लिए शब्द जो प्रयोग हुआ है वो है अघन्या, अर्थात गाय के लिए इसका प्रयोग किया गया है। अब देखिए ऋग्वैदिक काल की अगर बात करें तो गाय की काफी महत्ता थी और गाय की महत्ता आपको दिखाई देगी गाय शब्द के इस्तेमाल से। लगभग 176 अर्थात 176 बार कुल मिला के गाय शब्द का उल्लेख किया गया है। और गविष्ट शब्द मिलता है, इसको युद्ध के पर्याय के रूप में प्रयोग किया जाता था। मतलब आप समझ सकते हैं कि गाय की महत्ता इतनी थी कि उसके लिए अघन्या, अष्टकर्णी, गविष्टि इस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल गाय से इर्द गिर्द बने शब्द थे, अर्थात उसकी महत्ता को दर्शाते हैं। इसके लिए गवेषण, गोशु, गत्य, गभ्य ये सभी युद्ध के लिए प्रयुक्त शब्द हैं। तो आप समझ सकते हैं कि युद्ध उसी वस्तु के लिए होता है जो मूल्यवान होती है। तो गाय का इस समय काफी इंपॉर्टेंस था। साथ ही आप देखेंगे कि गाय की हत्या करने वाले या उसे घायल करने वाले के लिए वेदों में मृत्यु दंड या देश निकाला दिए जाने तक की व्यवस्था की गई थी। पर्णी नामक एक व्यापारी का भी उल्लेख मिलता है जो वस्तुतः पशुओं की चोरी के लिए कुख्यात था। तो ये कुछ तथ्य थे ऋग्वेद के परिच्छेदों में अघन्या शब्द का इस्तेमाल वस्तुतः गाय के लिए किया गया है। आपका सही उत्तर सी है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है कि ईसा पूर्व छठी सदी के निम्नलिखित महाजनपदों को पूर्व से पश्चिम की ओर क्रम में व्यवस्थित कीजिए। अर्थात सबसे पूर्व में क्या है और उसके बाद पूर्व से पश्चिम के क्रम में आपको बताना है। अब देखिए यहाँ पर ऑप्शन ए है अंग, मगध, काशी, कौशल, मत्स्य। बी है अंग, मगध, कौशल, काशी, मत्स्य। सी है मगध, अंग, काशी, कौशल, मत्स्य और डी है मगध, काशी, अंग, मत्स्य और कौशल। तो इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो देखिए इसमें से अगर सही विकल्प की आप बात करें तो सही विकल्प आपके हिसाब से क्या होना चाहिए। देखिए इसका सही उत्तर होना चाहिए ए, ए ऑप्शन, अर्थात अंग, फिर मगध, फिर काशी, फिर कौशल, फिर मत्स्य। कैसे, तो ये आप देख सकते हैं। देखिए सबसे पहले इस मैप में आप देखने की कोशिश करिए कि अंग जनपद की स्थिति कहाँ है। अंग महाजनपद की स्थिति आपको यहाँ दिखाई देगी। उसके बाद दूसरे में आग दूसरे नंबर पर आप देखें कि अवस्थिति की अगर बात करें तो मगध, ठीक इसके बगल में आपको मगध की अवस्थिति दिखाई दे रही है। तो पूर्व से पश्चिम की बात कही जा रही है तो मगध, इसके बाद काशी इसके समीप ही स्थित है। इसके बाद आप देखेंगे इसके ठीक बगल में तो यहाँ पर कौशल की अवस्थिति है और कौशल के ठीक समीप ही मत्स्य की स्थिति है, थोड़े से हट के इधर। तो पूर्व से अगर पश्चिम का क्रम अगर आप देखें इस मैप के माध्यम से तो आपको दिखाई दे रहा है सबसे पहले पूर्वोत्तर हिस्से में अंग स्थित है, फिर उसके बाद पश्चिम की तरफ बढ़ते क्रम में मगध की अवस्थिति है, फिर काशी की अवस्थिति है, फिर कौशल की है और मत्स्य की स्थिति है। तो इस प्रकार जो सही विकल्प हमारा है विकल्पों के लिहाज से, वो हमारा सही विकल्प जो है वो ए, ए हमारा सही विकल्प था।
इसके बाद अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। तो मगध राज्य के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर आप विचार करें। मगध राज्य के संदर्भ में जो कथन है उस पर आपको विचार करना है। कुछ कथन दिए गए हैं। पहला कथन है, हर्यंक कुल के राजा उदायन ने पटना में एक किला बनवाया था। दूसरा कथन है, एक राट उपाधि महापद्मनंद ने धारण की थी। तीसरा कथन है, शिशुनाग वंश ने अवंती राज्य को मगध में मिलाया था। अब इनमें से दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का आपको चयन करना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है, ये आपको बताना है। तो दरअसल सभी कथनों पर विचार करेंगे और इस लिहाज से जब हम विचार करने के बाद देखेंगे तो ये तीनों ही कथन हमको सत्य प्रतीत होते हैं। कैसे हैं, जरा व्याख्या देख लेते हैं। दरअसल उदायन की जहां तक बात है तो अजात शत्रु के बाद मगध का राजा बना था और उसके शासनकाल की महत्वपूर्ण घटना है कि उसने पटना में गंगा और सोन के संगम पर एक किला बनवाया था। इस लिहाज से एक कथन बिल्कुल सही है। मगध पर शिशुनाग वंश के बाद अगर आप देखेंगे तो नंद वंश का शासन हुआ और नंद वंश के ही महापद्मनंद ने कलिंग को जीत का जीत लिया था, उस पर विजय प्राप्त कर ली थी और इसके साथ ही मगध की शक्ति में उसने अभिवृद्धि भी की थी। विजय स्मारक के रूप में जिन की मूर्ति भी उठा लाए थे। तो इस लिहाज से आप देखें तो महापद्मनंद ने इसी घटना के बाद एक राट की उपाधि भी धारण की थी। तो ये दूसरा कथन भी सत्य है। फिर आप देखेंगे तो मगध पर शिशुनाग वंश के शासन के समय अवंती राज्य की शक्ति को समाप्त करके उसने मगध राज्य में मिला लिया था, अर्थात अवंती राज्य का इसने मगध में अपने विलय कर लिया। इसके साथ ही अवंती और मगध के बीच की जो सौ साल पुरानी शत्रुता थी, अर्थात इनके बीच में तकरीबन सौ साल से शत्रुता चली आ रही थी, उस शत्रुता का यहाँ पर अंत दिखाई देता है। तो अवंती राज्य का जो विलय हुआ वो ये भी इनके समय में हुआ था। तो इस लिहाज से ये तीनों के तीनों कथन ही सत्य प्रतीत होते हैं। तो ये तीनों कथन सही हैं। आगे अगर आप देखें अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं तो अगला प्रश्न है कि मगध साम्राज्य पर शासन करने वाले राजवंशों को सही क्रम में व्यवस्थित करना है। अर्थात मगध साम्राज्य में सबसे पहले किस वंश ने शासन किया, उसके बाद कौन सा वंश आया, फिर कौन सा वंश आया। तो देखिए अगर मगध साम्राज्य की बात करें तो इसमें आपको कुछ ऑप्शन में जो वंश दिए गए हैं तो ए में क्या दिया गया, हर्यंक वंश, नंद वंश, शिशुनाग वंश या मौर्य वंश। बी ऑप्शन कहता है हर्यंक वंश, शिशुनाग वंश, नंद वंश, मौर्य वंश। सी कहता है नंद वंश, हर्यंक वंश, मौर्य वंश, शिशुनाग वंश। डी कहता है शिशुनाग वंश, नंद वंश, हर्यंक वंश और मौर्य वंश। तो आपको इसमें से सही कथन का चयन करना है कि किस क्रम में यहाँ पर मगध पर शासन किया गया। तो देखिए मगध में सबसे पहले हर्यंक वंश का शासन था और हर्यंक वंश की जहां तक बात है तो उसमें एक शासक थे जिनका नाम था बिंबिसार, जिनको श्रोणीय भी कहा जाता है और जैन साहित्य में इनको श्रेणिक कहा गया है। ये अपने वैवाहिक संबंधों के माध्यम से काफी अपने संबंध विकसित करते हैं। तीन राजवंशों के साथ इन्होंने वैवाहिक संबंध स्थापित किया था। चेटक पुत्री चेलना से विवाह किया था जो लिच्छवी कुल से संबंधित थी। साथ ही आप देखेंगे इन्होंने महाकोशला से, जो कि प्रसेनजीत की बहन थी, कौशल नरेश की, राजकुमारी क्षेमा से विवाह किया जो मद्र देश की कुरु के पास जिसकी स्थिति है। उसके बाद बिंबिसार के बाद हर्यंक वंश में अजात शत्रु आते हैं, इनको कुणिक के रूप में जाना जाता है। ये भी बौद्ध और जैन दोनों मतों को मानते थे। इन्हीं के समय आठवें वर्ष में बुद्ध, बुद्ध महात्मा बुद्ध को महापरिनिर्वाण की प्राप्ति भी हुई थी। प्रथम बौद्ध संगीति अजात शत्रु के समय में हुई थी। उसके बाद उदयन या उदयभद्र थे, जिन्होंने पाटलिपुत्र या कुसुमपुर जिसको कहा जाता है उसकी स्थापना की थी। तो पहला वंश अगर हम बात करें तो हर्यंक वंश था, और हर्यंक वंश का ही जो अंतिम शासक हमको दर्शक दिखाई देता है उसी का आमात्य था शिशुनाग, और इसी शिशुनाग ने फिर से एक नए वंश शिशुनाग वंश की स्थापना की थी। शिशुनाग वंश में भी हर्यंक के बाद शिशुनाग वंश आता है, तो उसमें भी आप देखेंगे कि आपको शिशुनाग और कालाशोक, जिसको काकवर्ण भी कहा जाता था, ये दो लोग दिखाई देते हैं। और शिशुनाग ने ही अवंती को जीतकर मगध साम्राज्य में मिला लिया था। फिर इसके बाद आता है नंदवंश, और नंदवंश में आपने सुना होगा महानंदिन ने इसको किसकी स्थापना की, फिर महापद्मनंद आए जिन्होंने कलिंग विजय की, जिनसेन की जैन प्रतिमा कलिंग से उठा लाए। पुराणों में महापद्मनंद को एक छत्र या एक राट भी कहा गया है। फिर इसके बाद घनानंद आए, और इन्हीं घनानंद के बाद आपने देखा होगा कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना हो, हो जाती है। चाणक्य ने चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता से एक नया वंश मौर्य वंश स्टेब्लिश किया। अगर कालखंड के दृष्टिकोण से देखें तो हर्यंक वंश 544 से 412 बीसी तक सबसे पहले आया। उसके बाद आपका आता है शिशुनाग वंश। शिशुनाग वंश की अगर बात करें तो 412 से 344 बीसी तक आता है। फिर आता है आपका नंद वंश। नंद वंश की बात करें तो 344 से 324 बीसी, और इसके बाद आ जाता है मौर्य वंश, अर्थात 322 बीसी से लेकर तकरीबन 185 बीसी तक, जब पुष्यमित्र शुंग आते हैं और बृहद्र, बृहद्रथ की हत्या कर देते हैं और शुंग डायनेस्टी यहाँ से शुरू हो जाती है। तो इस लिहाज से अगर यहाँ पर क्रम आप देखेंगे तो क्रम सबसे पहले आएगा हर्यंक वंश, फिर आएगा शिशुनाग वंश, फिर आएगा नंद वंश और अंत में आएगा मौर्य वंश। तो इस लिहाज से अगर ऑप्शन के लिहाज से देखें तो आपका बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाता है। अगले प्रश्न की तरफ चलें कि धर्म के प्रमुख संरक्षकों के संबंध में इनमें से क्या गलत है। कलिंग नरेश खारवेल बौद्ध धर्म, फिर है गौड़ नरेश चंद्रगुप्त मौर्य जैन धर्म, गौड़ नरेश शशांक बौद्ध धर्म, पुष्यमित्र शुंग बौद्ध धर्म, हेलियोडोरस भागवत धर्म। अब आपको बताना है कि इनमें से क्या गलत है, अर्थात किसका सुमेल नहीं है, और आपके सामने ऑप्शन दिए गए हैं। एक दो तीन ए, दो तीन चार ए ऑप्शन है, बी है एक चार पाँच, सी है एक तीन चार और डी है एक चार पाँच। तो देखिए इसमें से अगर सही कथन का विचार करें तो इसमें ऑप्शन सी बिल्कुल सही है, एक तीन और चार गलत हैं, अर्थात एक तीन और चार गलत हैं, ये तीनों ही तीनों गलत हैं। बाकी आपके कथन जो हैं वो सही हैं, अर्थात चंद्रगुप्त मौर्य जो है वो जैन धर्म को मानता था, हेलियोडोरस भागवत धर्म को मानता था। अब देखिए जो कलिंग नरेश खारवेल हैं वो जैन धर्म को संरक्षण दिए थे, ना कि बौद्ध धर्म को दिए थे। तो पहला तो कथन वैसे ही गलत हो गया। चंद्रगुप्त मौर्य जैन हो गए थे आखिरी समय में आप देखेंगे तो ये कथन सही है। तीसरे कथन की जहां तक बात है तो गौड़ नरेश शशांक ने, आपको याद होगा, कि बोध गया के जो बोध वृक्ष था वहां पर जिसकी स्थिति थी उसको कटवा दिया था। तो इस तरह से बोध वृक्ष को कटवाना मतलब बौद्ध धर्म का विरोधी था, तभी तो उसने कटवा दिया था। तो बौद्ध धर्म से संबंध न हो कि ये उसका विरोधी था। पुष्यमित्र शुंग की जहां तक बात है तो शुंग एक ब्राह्मण शासक थे जिन्होंने बौद्धों की हत्या कराई थी। तो पुष्यमित्र शुंग भी, इनका भी संबंध बौद्ध धर्म से नहीं है। हेलियोडोरस की जहां तक बात है तो आप देखेंगे बेस नगर का गरुड़ स्तंभ हेलियोडोरस के वासुदेव शिलालेख को समर्पित है, जो कि यूनानी राजदूत थे और उसने वासुदेव कृष्ण को भगवती का पुजारी कहा। इसलिए आप देखेंगे तो विकल्पों के लिहाज से आप देखेंगे तो कौन सा सही है, तो एक, तीन और चार, अर्थात इसमें ये सी विकल्प देखेंगे तो ये सही होगा इसके लिहाज से। आगे देखें, अगले प्रश्न की तरफ चलें कि यह विद्रोह दक्षिण भारत के तत्कालीन सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था के खिलाफ था, जिसे पांड्यों, पल्लवों और बादामी के चालुक्यों के संयुक्त प्रयास से ही दबाया जा सका। यह विद्रोह कौन सा था, इस पर विचार करें। ऑप्शन ए चेर विद्रोह, ऑप्शन बी कलभ्र विद्रोह, ऑप्शन सी कदम्ब विद्रोह, ऑप्शन डी पश्चिमी गंग विद्रोह। तो दरअसल इसका सही उत्तर है कलभ विद्रोह, विद्रोह जो है बी ऑप्शन सही है। देखिए छठी शताब्दी में कलभ्रों के नेतृत्व में एक विद्रोह हुआ था और इसका असर पल्लवों और उनके जो समकालीन जो पड़ोसी थे उनके ऊपर पड़ा था। कलभ्रों की जहां तक बात है तो इनको दुष्ट राजा कहा गया है, क्योंकि इन्होंने अनेक राजाओं के साथ युद्ध किया और उनको उखाड़ फेंका और जो तमिल का क्षेत्र था उस पर अपना कब्जा इन्होंने जमा लिया था। इन्होंने बहुत सारे गांवों में ब्राह्मणों को जो मिले ब्रह्मादेय अधिकार थे, अर्थात ब्राह्मणों को जो भूमि प्रदान की जाती थी, टैक्स फ्री लैंड होती थी जिसको ब्रह्मादेय कहा जाता था, उन अधिकारों को इन लोगों ने, कलभ्रों ने समाप्त कर दिया। संभवतः कलभ्र जो थे वो बौद्ध धर्म के अनुयायी थे, ऐसा माना जाता है, क्योंकि उन्होंने बौद्ध विहारों का संपोषण किया था, अर्थात बौद्ध विहारों को इन्होंने संपोषित किया था। कलभ्रों के विद्रोह की व्यापकता इतनी थी कि उसने, उन लोगों ने पांड्यों, पल्लवों और बादामी के जो चालुक्य शासक थे, इन्होंने जब मिल के संयुक्त प्रयास किया इनके खिलाफ, तब जाके इनके विद्रोह को दबाया जा सका। तो आप इनकी शक्ति का अंदाजा लगा सकते हैं। साथ ही आप जब देखेंगे अनुदान में दी गई भूमि पर ब्राह्मणों के अधिकार को समाप्त करने वाले जो कलभ्रों के विरुद्ध इन राजाओं के एकजुट होने का अर्थ यह भी है कि यह विद्रोह दक्षिण भारत के तत्कालीन सामाजिक और राजनीतिक व्यवस्था के खिलाफ उठा था। इस लिहाज से कुल मिला के हम ये कहें इस प्रश्न के उत्तर के रूप में कलभ्र विद्रोह जो है वो इसका सही उत्तर है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है कि अग्रहार के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है। अग्रहार क्या था इसको आपको बताना है। ऑप्शन ए यह ब्राह्मणों को दी गई भूमि थी, ऑप्शन बी यह एक सेना प्रमुख को दी गई उपाधि थी, ऑप्शन सी यह संतों के ठहरने का एक स्थान था, या ऑप्शन डी यह सिर्फ महिलाओं का एक गांव था। तो दरअसल इसके सही उत्तर की जहां तक बात है तो सही उत्तर है यह ब्राह्मणों को दी गई एक प्रकार की भूमि थी। क्या था अग्रहार? तो अग्रहार एक प्रकार की भूमि होती थी, एक जमीन का टुकड़ा होता था, आप खेत कह सकते होता था, जो कि ब्राह्मणों को दिया जाता था। कैसा खेत होता था? तो इस पर किसी भी प्रकार का टैक्स जो है वो नहीं लगता था। ये एक प्रकार की टैक्स फ्री लैंड होती थी, टैक्स फ्री जमीन होती थी। साथ ही इसके साथ साथ अन्य जो प्रशासनिक छूट हैं वो भी यहाँ पर दिया जाता था। टैक्स फ्री तो होती ही थी, कुछ प्रशासनिक छूट भी दिया जाता था। अग्रहारम, चतुर्वेदी मंगलम, घटोका, बोया, ये कुछ अन्य नाम मिलते हैं। तो बेसिकली हम कह सकते हैं कि ब्राह्मणों को दी जाने वाली एक भूमि थी जो अग्रहार जिसको कहा जाता था। यह भूमि आमतौर पर भूमि राजस्व और अन्य देय के राशियों के भुगतान से मुक्त होती थी। प्राय प्रायः जो ब्राह्मणों को स्थानीय लोगों से इन बकायों को एकत्र करने का अधिकार भी दिया जाता था। इस लिहाज से अगर आप देखें अग्रहार क्या है तो यह ब्राह्मणों को दी गई एक प्रकार की भूमि है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न है कि बौद्ध धर्म में वेसाक संबंधित है। वेसाक क्या है? ऑप्शन ए है बुद्ध जयंती से, बी तिब्बत के बौद्ध मठों से, सी बौद्ध मंत्रोच्चारण से या डी बौद्ध भिक्षुओं के द्वारा धारण किए जाने वाले वस्त्रों से। तो देखिए बुद्ध जयंती या बुद्ध पूर्णिमा बौद्ध धर्म की थेरवाद शाखा के उपासकों के लिए एक प्रमुख त्योहार है। तो जो वैसाख है बेसिकली इसमें सही उत्तर है बुद्ध जयंती। बुद्ध जयंती वैशाख पूर्णिमा को मनाई जाती है और इसी दिन भगवान बुद्ध का जन्म भी हुआ था, इसी दिन भगवान बुद्ध को ज्ञान प्राप्ति भी हुई थी और इसी दिन महापरिनिर्वाण भी हुआ था। इसे वेसाक के नाम से भी जाना जाता है। तो आप याद रखेंगे कि वो खास दिन है जो बुद्ध जयंती या बुद्ध पूर्णिमा का दिन है, जिस दिन भगवान बुद्ध को उनके ज्ञान की प्राप्ति, जन्म और महापरिनिर्वाण तीनों ही घटनाएं होने के कारण ये वैशाख नाम भी इसको दिया गया है, तो आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है, बौद्ध मत के महायान और हीनयान प्रकारों के बीच महत्वपूर्ण अंतर निम्नलिखित में से किसमें स्थित है? ऑप्शन ए, महायान में पुण्य का अन्यारोपण हो सकता था, जबकि हीनयान में कोई व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को मात्र उदाहरण और सलाह से ही मदद करता। बी ऑप्शन, महायान बोधिसत्वों में विश्वास करता था जबकि हीनयान नहीं करता था। सी है, हीनयान ने वेदना परित्राता के प्रत्यय को संवर्धित किया। ऑप्शन डी, महायान ने अरहत पूज्य के प्रत्यय को प्रतिपादित किया। इसके जहां तक सही उत्तर की बात है तो इसका बी सही उत्तर है। व्याख्या क्या है तो देखें, दरअसल बौद्ध मत में हीनयान और महायान ये दो प्रकार हैं और इन दोनों ही प्रकारों में कुछ कुछ अंतर है। क्या अंतर है तो देखिए, जो हीनयान है उसमें उसके अनुसार बुद्ध एक महापुरुष है, वो बुद्ध में को एक महापुरुष के रूप में देखता है, जबकि महायान जो है वो बुद्ध को देवता के रूप में स्थापित करता है, वो पूज्य बनाता है। हीनयान में देखेंगे तो बुद्ध को प्रतीकों के रूप में दर्शाया गया है, क्योंकि एक महापुरुष है तो प्रतीकों के रूप में दर्शाया गया है। जबकि महायान में आप देखेंगे जब किसी को देवता की श्रेणी में खड़ा खड़ा कर देंगे तो वहां मूर्ति पूजा शुरू हो जाएगी, तो महायान में मूर्ति पूजा दिखाई देती है।
हीनयान स्वयं के प्रयत्नों पर बल देता है, जबकि महायान की अगर बात करेंगे तो गुणों के स्थानांतरण पर बल देता है। हीनयान का आदर्श है अरहत पद की प्राप्ति, जबकि महायान में बोधिसत्व की परिकल्पना मौजूद है। इस लिहाज से अगर आप देखें तो बौद्ध मत के महायान और हीनयान प्रकारों के बीच जो महत्वपूर्ण अंतर को व्यक्त करने वाला ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, महायान बोधिसत्वों में विश्वास करता था जबकि हीनयान नहीं करता था। तो इस लिहाज से आप देखें तो बी उत्तर बिल्कुल सही है। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है कि सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चुनाव कीजिए। सूची एक की तरफ दिया गया है कुछ महाजनपदों को और सूची दो की तरफ दिया गया है उनकी राजधानी को। अंग के सामने वाराणसी है, मगध के सामने चंपा है, काशी के सामने राजगीर है और कोसल के सामने श्रावस्ती है। और नीचे दिए गए कूट से आपको सही उत्तर का चयन करना है। तो देखिए इसके हिसाब से अगर सही उत्तर की आप बात करें तो इसमें सही उत्तर का चुनाव जब आप करेंगे तो अंग की राजधानी बेसिकली चंपा है। साथ ही अगर मगध की राजधानी की बात करें तो मगध की राजधानी राजगीर है। इसके अलावा अगर आप देखें काशी की राजधानी तो काशी की राजधानी वाराणसी है और कोसल की राजधानी की जब बात होगी तो कोसल की राजधानी श्रावस्ती है। इस लिहाज से अगर सही विकल्प आप देखें तो सही विकल्प है सी, अर्थात ए का दूसरा, बी का तीसरा, सी का पहला और डी का चौथा। तो इस लिहाज से यह विकल्प बिल्कुल सही है। तो उम्मीद है आज के संदर्भ से आप लाभान्वित होंगे। तो लड़ते रहें, अपने लक्ष्य की ओर बढ़ते रहें। मिलते हैं अभ्यास के अगले सेक्शन में एक नए संदर्भ के साथ।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।